योगी पर अमिज साह का खुला था लोगों के फोन आये कि एक सन्यासी को CM क्यों बना दिया भारती जंता पार्टी की अधक्ष अमिज साह ने धाई साल पुराने घटना क्रम को याद करते हुए बताया है कि उन्होंने योगी आधितनाथ को योपी के मुख्यमंत्री पत की जिम्धारी क्यों और किन हालातों में दिती थी उत्तरपर्दे सरकार की दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी दो को संबोधीत करते हुए अमिज साह ने कहा है कि किसी को उमीद नहीं थी कि योगी योपी के CM बनेगे अमिज साह ने कहा है कि जब CM पत की योगी के नाम की घोशना हुई तो मेरा कौन लगतार बसने लगा लोगों ने कहा है कि योगी ने तो नगर निगम भी नहीं चलाना आता है कभी मंत्री भी नहीं रहे वो एक सन्यासी है उन्हें इतने बड़े रज क्या मुख्य मंत्री कैसे बना दिया गया अमिज साह ने योपी का CM चुनने के बाद पार्टी में हुई मंधन को याद करते हुए कहा है कि उस वक्त PM नरेंद्र मोदी और पार्टी अमिज साह के रूप में मेरे मनवे सिर्फ एक ही बात चल रही थी वह यह थी कि एक ऐसा सक्स्त जो समर्पित हो और कठिन परिश्रम करने की योगता रखता हो वो हर परिस्थितियों में अपने आपको ढाल लेगा इसलिए हमने यूपी के भविश्र को योगी जी के हाथों में दिया है उन्होंने इस फैसले को सही साबित किया है मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी दो को सम्बोधित करते हुए कहा है कि आज सुसासन का नतीजा उत्तर परदेश के देखने को मिला है CM ने कहा है कि राजी की छवी बदलने के लिए निवेसक कहां आ रहे थे मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी दो को सम्बोधित करते हुए कहा है कि आज सुसासन का नतीजा उत्तर परदेश में देखने को मिला है CM ने कहा है कि राजी की छवी बदलने के कारण निवेसक यहां आथे हैं उन्होंने कहा है कि पहले हमें जब भी लगता था कि कामकाज में कोई पाधा होगी तब अमिल साह कहते थे नेक नीती में बढ़िये सफलता आवस मिलेगी योगी ने कहा है कि ग्रिह मंत्री बनने के बाद अमिल साह का ये पहला उत्तर परदेश आगमन है और ये एतिहासिक छण होगा सीम योगी आदितनाथ ने राज्य की बदलती छवी को तस्वीर की पेशकत की है उन्होंने कहा है कि उत्तर परदेश आज हर छेतर में आगे बढ़ रहा है 65,000 कोड़ों रुपे के अधिक की परियोजना का सिलनानास करते हुए अमिल साह यहां आये है उसके पास परदेश में रोजगार, कानून बेवस्था और हर एक छेतर में संभावना की जनकारी है